Hello guys, this is Swadesh Singh and now you watching crypto beginner. तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करेंगे हम कैसे यहाँ पे अपने coindcx pro ऐप में यहाँ पे कैसे यहाँ पे हम पैसे डिपॉजिट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे दो ऐप्स हैं, coindcx, यहाँ पे coindcx pro, तो दोनों में डिपॉजिट करने का तरीका सेम ही है। तो दोनों यहाँ पे coindcx की ऐप हैं। तो यहाँ पे हम coindcx pro में आप बात करेंगे, यहाँ पे हम कैसे पैसे यहाँ पे डिपॉजिट करते हैं। तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरे फंड्स में यहाँ पे पैसे पड़े हुए हैं। ठीक है, यहाँ पे मेरे फंड्स में पोर्टफोलियो वैल्यू पड़ी हुई है पंद्रह सौ रुपये। और यहाँ पे हम बात करते हैं मेरे I N R wallet में, मेरे I N R wallet में मैं बात करूँ तो यहाँ पे मेरे पास पड़े हुए हैं, यहाँ पे बिल्कुल ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री पैसे पड़े हुए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक डिपॉजिट का बटन भी दिख जाएगा, तो यहाँ पे आपको डिपॉजिट पे क्लिक करना। देख सकते हैं मैंने पहले भी डिपॉजिट किए हैं पाँच सौ रुपये, सात सौ इक्यावन, यहाँ पे एक हज़ार रुपये, सात सौ पचास, यहाँ पे बहुत सारे पैसे डिपॉजिट किए हैं। तो यहाँ पे मैं लाइव आपको डिपॉजिट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे पहले आपको deposit I N R पे क्लिक करना है। Deposit I N R पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये थोड़ा प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको अमाउंट इंटर करना होगा। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे पाँच सौ रुपये यहाँ पे ऑलरेडी इंटर कर दिया इन्होंने। तो यहाँ पे जो इन्होंने पाँच सौ रुपये आप मिनिमम, कम से कम मिनिमम पाँच सौ रुपये यहाँ पे आप डिपॉजिट कर सकते हैं। ठीक है, इसके ऊपर यहाँ पे भी आप डिपॉजिट कर सकते हैं, मैक्सिमम यहाँ पे पाँच लाख तक डिपॉजिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डिपॉजिट कर रहा हूँ गाइज़ पचपन सौ रुपये। ठीक है, पचपन सौ रुपये डिपॉजिट कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको कंटिन्यू टू पे के बटन पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिख के आ रहा है, continue to net banking I M P S. ठीक है, यहाँ पे I am P S यहाँ पे ट्रांजेक्शन लेगा। प्रोसेसिंग टाइम यहाँ पे दो से सिक्स आवर तक है और यहाँ पे फ़ीस है ज़ीरो परसेंट, यहाँ पे कोई चार्जेस नहीं है। तो यहाँ पे आपका जो बैंक अकाउंट लिंक है वो यहाँ पे आपके आपका बैंक अकाउंट आ जाएगा जो यहाँ पे आपके coindcx के साथ लिंक है। तो आपको इसी अकाउंट से यहाँ पे आपको पैसे ट्रांसफ़र करने हैं, किसी अदर बैंक से यहाँ पे आपको ट्रांसफ़र नहीं करने। तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना है। चलिए इस पे कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करते हैं। कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आ, कुछ बैंक डिटेल्स आ जाएंगी। यहाँ पे आपको पैसे यहाँ पे ट्रांसफ़र करने हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर भी आ जाएगा जो कि आपको यहाँ पे लिखा हुआ है, रिमार्क्स में आपको एंटर करना है। तो यहाँ पे आपको इस कॉपी के बटन पे सारी डिटेल्स यहाँ पे कॉपी कर लेनी है या आप, आप इन्हें एक पेज पे यहाँ पे नोट डाउन नोट डाउन कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं बेनिफिशरी रिसिप्ट नेम यहाँ पे एन टी पी लिखा हुआ है, bank name Equitas small finance bank, account number भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे और भी नीचे डिटेल्स लिखी हुई हैं, तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे रिमार्क्स में आप यहाँ पे सेवन नाइन एट फाइव ज़रूर डालें। और यहाँ पे लिखा हुआ है use only bank app website, ठीक है, बैंक का एप्लीकेशन यहाँ पे यूज़ करना है यहाँ पे ट्रांसफ़र करने के लिए। आप किसी यहाँ पे U P I apps, PhonePe, debit cards या यहाँ पे you phone पे, पेटीएम, इनसे आप ट्रांसफ़र ना करें, नहीं तो आपका यहाँ पे ट्रांसफ़र नहीं होगा, यहाँ पे फेल हो जाएगा। तो चलिए हम अपने बैंकिंग ऐप में चलते हैं। तो चलिए यहाँ पे अपने बैंकिंग ऐप्स में चलते हैं। तो ये मेरा H D F C bank का ऐप है। तो यहाँ पे बात करूँ H D F C bank से आप यहाँ पे आसानी से ट्रांसफ़र कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर केसेस में यहाँ पे H D F C bank यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे कई अदर बैंक से यहाँ पे ट्रांजेक्शन यहाँ पे फेल्ड हो जाता है। तो यहाँ पे H D F C bank का है तो आपको यहाँ पे बेहतर सुविधा मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे नाइनटीन परसेंट आपका यहाँ पे ट्रां यहाँ पे डिपॉजिट हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे हम पासवर्ड एंटर करते हैं। तो यहाँ पे मनी ट्रांसफ़र का बटन दिया हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पहले ऐड पे पे क्लिक करके यहाँ पे आपको जो बैंक अकाउंट डिटेल्स यहाँ पे आपने नोट किए हैं उनको ऐड करना होता है, और उसके यहाँ पे तीस मिनट के बाद वो आपके बैंक अकाउंट यहाँ पे जो डिटेल्स हैं वो ट्रांजेक्शन के लिए रेडी हो जाती हैं। तो ये प्रोसेस आपको यहाँ पे पहले करना पड़ेगा। ये प्रोसेस मैं कर चुका हूँ, ठीक है। अगर जो आपने ये प्रोसेस नहीं किया, आपको करना नहीं आता है, तो आपको यहाँ पे आई बटन में यहाँ पे एक लिंक मिल जाएगा वीडियो का, ठीक है। पुरानी वीडियो यहाँ पे ट्रांसफ़र, उसमें मैंने बताया है कि यहाँ पे कैसे यहाँ पे ऐड पे पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैंने किया हुआ है। तो यहाँ पे मनी ट्रांसफ़र पे बटन पे क्लिक करते हैं। मनी ट्रांसफ़र के बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा इस ब्लैंक स्पेस पे, तो यहाँ पे जो मैंने बैंक अकाउंट ऐड किए होंगे वो यहाँ पे आ जाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पे बैंक अकाउंट आ चुका है एन टी एफ एल का, यहाँ पे देख सकते हैं एन डी एफ एल का, और यहाँ पे अकाउंट नंबर भी दिया हुआ है, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अमाउंट डालना है, जो मैंने अमाउंट का रिक्वेस्ट किया था पचपन सौ रुपये, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं N F T I M P S, ठीक है। तो यहाँ पे आपको I M P S choose करना है और यहाँ पे रिमार्क्स में आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। तो रिमार्क्स में अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लेते हैं। वीडियो को मैं पॉज कर देता हूँ। तो यहाँ पे आपको फिर कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक्सेप्ट करना है, ठीक है। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे आपको कंफर्म के बटन पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। कंफर्म, आपको यहाँ पे वन टाइम पासवर्ड आएगा, ठीक है। वन टाइम पासवर्ड यहाँ पे मैं अपने मोबाइल नंबर पे लूँगा और यहाँ पे आपको ओ टी पी एंटर करना है जो ओ टी पी बैंक की तरफ से आएगा। यहाँ पे कंटिन्यू, तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो रिक्वेस्ट यहाँ पे सबमिट हो चुका है और मेरा जो ट्रांजैक्शन है सबमिट हो चुका है। तो यहाँ पे आप आपको क्या करना है, जो ये रेफरेंस नंबर है ये आपको यहाँ पे कॉपी कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर यहाँ पे आपको ये नोट कर लेना है, ये वाला रेफरेंस नंबर, और यहाँ पे आपको सेंड करना है, ठीक है। जिसको मैं नोट कर लेता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ।
तो यहाँ पे आपको अपने coindcx ऐप में आ जाना है और यहाँ पे देख सकते हैं इंटर या रेफरेंस नंबर, यहाँ पे आपको अपना रेफरेंस नंबर इंटर करना है। सपोज़ यहाँ पे आपकी जो विंडो है वो क्लोज़ हो जाती है, यहाँ पे आप बैक कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे सपोज़ कीजिए मैं ऐप ये क्लोज़ हो जाता है तो यहाँ पे आपको कैसे इंटर करना है, ठीक है। यहाँ पे मान के चलिए यहाँ पे आपका क्लोज़ हो गया तो आपको फिर से ऐप, ऐप ओपन करना है, पैनिक नहीं होना है। यहाँ पे ओपन करना है, अपना पिन डालना है, जो पिन है। पिन डालने के बाद यहाँ पे आपको फंड्स पे आना है, डिपॉजिट पे क्लिक करना है, I N R deposit करना है। I N R deposit करने के बाद जैसे यहाँ पे करेंगे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है मिसिंग डिपॉजिट, ठीक है, मिसिंग डिपॉजिट लिखा है हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अमाउंट डालना है, कितना आपने अमाउंट किया था, रेफरेंस नंबर डालना है, रेफरेंस नंबर डाल लेते हैं हम गाइस यहाँ पे। तो यहाँ पे रेफरेंस नंबर के डालने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। जैसे यहाँ पे सबमिट कर देंगे देख सकते हैं यहाँ पे तीन घंटे के अंदर हमारा जो पैसा है आपके यहाँ पे वॉलेट में आ जाएगा। तो यहाँ पे गाइज़ देख सकते हैं फंड्स के बटन पे ऐसे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मेरे पचपन सौ रुपये यहाँ पे मेरे क्रेडिट हो चुके हैं। और यहाँ पे जो टाइमिंग में बात करूँ, ठीक है, तो यहाँ पे मैं आप टाइमिंग देखेंगे यहाँ पे तेरह नौ, ठीक है, आज ही मैंने किया था। और टाइमिंग देखते हैं, ठीक है, यहाँ पे टाइमिंग जो मैंने अपडेट किया था वो आठ उनतीस पे यहाँ पे किया था, ये आठ इक्कीस पे किया था और यहाँ पे आठ उनतीस पे यहाँ पे मेरे पैसे यहाँ पे ऑलरेडी डिपॉजिट हो चुके हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना फास्ट यहाँ पे डिपॉजिट हो जाता है। अब इन पैसे का यूज़ करके आप यहाँ पे कोई भी क्रिप्टो बाई कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक गाइस ज़रूर करना और चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है। इससे मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो guys please do like and subscribe. तो मिलते हैं अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।